नमस्कार साथियों, यदि आप भी KVS में इंटरव्यू देकर के जॉब पाना चाहते हैं, जो कि शिक्षक भर्तियों में यदि आप भी तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए सुनहरा अवसर है। बताना चाहेंगे देश भर के आप किसी भी राज्य से हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। ये वैकेंसी निकली हुई है क्योंकि KVS में ये वैकेंसी निकली है केंद्रीय विद्यालय में। आपको बता दूं साथियों, इसमें पीजीटी लेवल और tgt prt समेत डॉक्टर्स, नर्स, स्पेशल एजुकेटर, योग शिक्षक, sports coach, music teacher and dance अनुदेशक, आर्ट्स एंड क्राफ्ट अनुदेशक, परामर्शदाता, बैंड अनुदेशक, सेल्फ डिफेंस ट्रेनर की ये वैकेंसीज निकली हुई है। बता दूं आपको क्लियरली साथियों, ये जो वैकेंसी निकली हुई है ये इंटरव्यू के आधार पर इनमें आपका चयन किया जाएगा। यदि आपने बारहवीं पास की हुई है, डीएलएड किया हुआ है, बीएड की हुई है, या फिर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है, ग्रेजुएशन की हुई है, टेट सी टेट आपने किसी भी राज्य से किया हुआ है, या फिर आपने टेट लेवल वन या फिर सी टेट वन या फिर सी टेट पेपर टू आपने क्वालिफाई किया हुआ है, तो आप सभी के लिए बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है। जी हाँ साथियों, पूरी जानकारी विस्तार से जानेंगे। उससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सबसे महत्वपूर्ण बात जो कि हम बात करते हैं, ये वैकेंसी आखिरकार कहाँ से निकली है, तो मैं आपको क्लियरली बता दूं साथियों, ये वैकेंसी निकली है पीएम श्री kendriya vidyalaya janak puri न्यू दिल्ली से। जी हाँ साथियों, नई दिल्ली से ये वैकेंसी निकली हुई है, जो कि इसका एड्रेस प्रॉपर मैं आपको बता देता हूं, देख सकते हैं पीएम श्री kendriya vidyalaya janak puri, जो कि शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार के अंतर्गत एक स्वायत्त संस्थान है। और इसका जो इसकी जो जगह है मेन, इसका जो एरिया है देख सकते हैं सी टू एरिया जनकपुरी नई दिल्ली, इसका ये पिन कोड है ग्यारह डबल जीरो फाइव एट, यानी कि अट्ठावन इसका पिन कोड है। और इसकी ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसे आप, इसे भी आप नोट डाउन कीजिए, janakpuri dot K V S dot A C dot in. इसी वेबसाइट पर जब जाओगे आपको अनाउंसमेंट सेक्शन में आपको वहां पर पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, गूगल फॉर्म मिल जाएगा और यहां तक कि एप्लीकेशन फॉर्म भी मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात, आपको खुद वहां पर जाना है इंटरव्यू के लिए और अपने सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाना है। गूगल फॉर्म भी आपको आवेदन करना है। पूरी जानकारी जानते हैं, आप देख सकते हैं साथियों, इसमें बीस फरवरी 2024 को सुबह आठ बजे साक्षात्कार का समय है, जो कि पीजीटी शिक्षकों के लिए है, जो कि हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, कंप्यूटर साइंस, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, भूगोल, इतिहास, राजनीतिक विज्ञान, उसी दिन प्रशिक्षित यानी कि ट्रेन ग्रेजुएट टीचर टीजीटी के लिए हिंदी, अंग्रेजी, मैथ्स, साइंस, सामाजिक विज्ञान एंड संस्कृत की वैकेंसी मतलब कि इंटरव्यू है और कंप्यूटर अनुदेशक यानी कि कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की भी ये इंटरव्यू है उसी दिन जो कि 20 फरवरी 2024 को है। अब बात करते हैं 24 फरवरी 2024 को सुबह 8 बजे PRT teacher, doctor, nurse, special educator, योग शिक्षक, sports coach, music and dance teacher, arts and craft अनुदेशक, परामर्शदाता, बैंड अनुदेशक, सेल्फ डिफेंस ट्रेनर, इनके लिए जो आपका इंटरव्यू होना है वो 24 फरवरी 2024 को होना है। अब बात करते हैं इसकी और भी पूरी जानकारी समझ लेते हैं, क्या क्वालिफिकेशन, कैसे आखिरकार आपको आवेदन करना है। चयन प्रक्रिया की यदि बात करें तो देख सकते हैं आपको गूगल फॉर्म लिंक आपको वहीं पर मिलेगा। जैसे ही आप अनाउंसमेंट सेक्शन में जाओगे इस ऑफिशियल वेबसाइट पर इसकी पे, तो वहाँ पर आपको पीडीएफ के साथ में नीचे वाली जो सेक्शन मिलेगा उसमें आपको गूगल फॉर्म दिया जाएगा, उसे फिल करना है और उसके बाद में आपको इंटरव्यू के लिए चले जाना है अपनी अपने सभी डॉक्यूमेंट्स ले जा करके। और एक आपको इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद में एक आपको फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को जो कि बायोडेटा है उसे भी फिल करके नहीं आपको अपने साथ ले जाना है। देख सकते हैं ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जिसे आप पढ़ पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं तो ये कहूँगा कि यदि आप पढ़ करके जाएंगे, आवेदन करेंगे तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इसमें आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलेगी, जानकारी मिलेगी, ताकि आप इंटरव्यू क्रैक कर सके, बढ़िया तरीके से आप अपने इंटरव्यू में इंटरव्यू को प्रेजेंट कर सके। आप देख सकते हैं अनुबंध के आधार पर यह नियुक्ति है, यहाँ तक कि कॉन्ट्रैक्चुअल लेवल पर यह वैकेंसी है 2024-25 के लिए। ये मतलब कि आपके लिए ये सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं, इनमें से आपने जो भी क्वालिफिकेशन की हुई है तो आप आवेदन कर सकते हैं। देख सकते हैं ये पीजीटी के लिए है, ये टीजीटी के लिए, ये मतलब कि ये उनके लिए। देख सकते हैं पीजीटी में English, Hindi, physics, chemistry, maths, geography, biology, computer science, commerce, economics, history, political science. TGT की यदि बात करें तो इंग्लिश है, हिंदी है, मैथ्स है, साइंस है, सोशल साइंस है, संस्कृत है। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर है, पीआरटी है, डॉक्टर, नर्स है, स्पेशल एजुकेटर, जो मैं जो कि मैं पहले ही बता चुका हूं। आप यदि आप देख सकते हैं। और इनकी क्वालिफिकेशन की यदि बात करें तो क्वालिफिकेशन भी आप देख सकते हैं, पीजीटी इंग्लिश है, फिजिक्स है, और भी इनकी अगर क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, ये आपके पास में क्वालिफिकेशन दी हुई है जो कि क्लियरली मेंशन किया हुआ है, तो आप इन्हीं में से आपके पास होनी चाहिए। साथ में बीएड कंपलसरी मांगी गई है और इंग्लिश और हिंदी मीडियम आपके पास में पढ़ाना आना चाहिए, साथ में कंप्यूटर ऑफ नॉलेज एप्लीकेशन की भी होनी चाहिए। वही सेम इसमें कंडीशन अप्लाई है ट्रेन ग्रेजुएट टीचर जो कि टीजीटी में भी इसके लिए ग्रेजुएशन आपके पास में होनी चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं, सॉरी ग्रेजुएशन होनी चाहिए, जो कि थ्री इयर्स के लिए आपने वही सब्जेक्ट पढ़ा होना चाहिए जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। सी टेट पेपर टू इसमें चाहिए होगा। जी हाँ, देख सकते हैं सी टेट पेपर टू इसमें चाहिए होगा आपका, जबकि पीजीटी में आपका सी टेट नहीं चाहिए होता, कोई भी टेट सी टेट नहीं चाहिए होता, लेकिन ट्रेन ग्रेजुएट टीचर में आपके पास में C TET paper two qualify होना चाहिए, बीएड भी आपके पास में क्वालिफाइड होनी चाहिए यूनिवर्सिटी से। या फिर यदि हम प्राइमरी टीचर की बात करें तो प्राइमरी टीचर में बारहवीं पास और साथ में पचास प्रतिशत अंक बारहवीं में होने चाहिए, टू इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए एलिमेंट्री एजुकेशन में, यानी कि डीएलएड वाले इसे भर सकते हैं। साथ में यदि ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो ये होनी चाहिए, अगर यदि ये नहीं है तो आपके पास में ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। इसमें देख सकते हैं सी टेट पेपर वन आपका होना चाहिए क्वालिफाइड, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। Proficiency to teach through English and Hindi paper one, यदि आपने सी टेट किया हुआ है हिंदी और इंग्लिश में आपको इसमें वरीयता दी जाएगी। जी हाँ साथियों, और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस की भी आपके पास में होनी चाहिए। देख सकते हैं कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी की बात करें तो आपके पास में बीई या बी टेक क्वालिफाइड होनी चाहिए, जो कि कंप्यूटर रिलेटेड डिग्री डिप्लोमा आपके पास में होना चाहिए, जो कि आप एक बार पढ़ करके जरूर चेक कीजिए। डॉक्टर के लिए एमबीबीएस डिग्री होनी चाहिए, देख सकते हैं। नर्स के लिए थ्री ईयर डिप्लोमा होना चाहिए, जो कि नर्सिंग में बीएससी होनी भी चाहिए, यदि बीएससी नहीं है तो और कोई डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए। स्पेशल एजुकेटर की बात करें तो ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, डीएड आपके पास में होनी चाहिए, वो भी स्पेशल एजुकेशन से। जी हाँ साथियों, यदि अब बात करें, ये देख सकते हैं स्पेशल एजुकेशन के लिए कम तकरीबन दस क्वालिफिकेशन दी हुई है। इन दस क्वालिफिकेशन में से एक क्वालिफिकेशन भी आपके पास में होगी तो आप आवेदन कर सकते हैं। सेकेंडरी एंड सीनियर सेकेंडरी भी होनी चाहिए, देख सकते हैं इसके लिए भी। और बात करते हैं योगा टीचर की, स्पोर्ट्स कोच की, तो उनके लिए भी डिग्री या डिप्लोमा होनी चाहिए, जो कि इन सभी को एक बार आप ज़रूर रिवाइज कीजिए और पढ़िए और उसके बाद में आवेदन कीजिए। बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है साथियों। ये आपका बायोडेटा फॉर्म है, इसे डाउनलोड करना है, फिल करना है, उसके बाद में अपने साथ में ले जाना है, जो कि देख सकते हैं PM Shri kendriya vidyalaya Janakpuri New Delhi, format of biodata for contractual teachers and इसमें देखिए नाम, father name, date of birth, address and whether S C S T O B C category, telephone, mobile, E T C, बहुत कुछ इसमें दिया हुआ है जो आपको फिल करना है। यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस फिल कीजिए, यदि एक्सपीरियंस नहीं है तो आप फ्रेशर आवेदन कर सकते हैं। अच्छा सुनहरा अवसर है। जी हाँ साथियों, नई दिल्ली जनकपुरी में ये वैकेंसी निकली है kendriya vidyalaya sangathan में, जो कि आने वाले टाइम में भी अब परमानेंट वैकेंसीज भी आने वाली है KVS में, लेकिन उससे पहले ये इंटरव्यू के आधार पर चयन किया जा रहा है। बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है, अनुभव भी आपको बहुत अच्छा मिलने वाला है। जी हाँ, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।